नमस्कार दोस्तों, हमारे बहुत सारे दोस्त बिहार के गांव-गांव में रिपोर्टिंग कर रहे हैं, Bihar Election की तमाम चीज़ें जानने की कोशिश कर रहे हैं। उनसे हमें जो जानकारियां मिली उस जानकारियों के आधार पे आपको कुछ चीज़ें बताना चाहते हैं। जैसे कि आप सभी को बता दें, बिहार में किसकी सरकार बन रही है और किसको बहुत बड़ा घाटा हो रहा है। कहीं ना कहीं NDA को बहुत बड़ा घाटा होता नजर आ रहा है। लोग कह रहे हैं हम नीतीश को हटाना चाहते हैं, हाँ मोदी जी अच्छे हैं, BJP को हम वोट देना चाहते हैं, पर जिसके साथ नीतीश हैं उसको हम नहीं देंगे। ये सीधे तौर पे लोगों का कहना है। वहीं महागठबंधन की तो तरफ लोग बढ़ रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि हम नई सरकार चाहते हैं, कुछ लोग ठीक सीधे तौर पे तेजस्वी को लोग पसंद कर रहे हैं, ऐसा मैं साफ साफ नाम लेकर साफ साफ तौर पे कह देना चाहता हूँ। तो आपको बता दूं, तेजस्वी को पसंद किया जा रहा है नीतीश को, जबकि NDA कह रही है, BJP कह रही है नीतीश ही हमारे नेता हैं और नीतीश ही हमारे मुख्यमंत्री बनेंगे। तो ऐसे में आपको बता दें, एक बड़ी चुनौती हो जा रही है NDA गठबंधन को, बुरी तरीके से कहीं ना कहीं घाटा होता नजर आ रहा है। आपको एक तथ्य दे देता हूं, इस तथ्य के अनुसार आप समझो कि किसकी सरकार बनेगी। आप खुद अपने दिल से सोचना। आप बिहार के आदमी हो, एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, आप बिहार में हो, आपके यहाँ चुनाव है, ठीक, पंद्रह सालों से किसी की सरकार है, आपको कुछ भी फ़ायदा नहीं मिला। चलो मूलभूत चीज़ें क्या हैं, सड़क है, पानी है, बिजली है। बिजली, हालांकि बिजली मिली है, इसके लिए सबने हाँ किया, लेकिन Nitish Kumar ने कहा था अगर आपके यहाँ बिजली नहीं आएगी तो पिछली बार हम वोट मांगने नहीं आएंगे। तो हो सकता है इस वजह से लोग कह रहे हैं कि Nitish Kumar ने बिजली दे दी है, बाईस तेईस घंटे चौबीस चौबीस घंटे तक लोग बिजली का दावा कर रहे हैं। पानी आ रहा है, लेकिन पानी कहीं कहीं पर लगा है, लेकिन वो गंदा पानी आ रहा है। कई लोगों ने कहा कि पानी की ज़रूरत गांव में थी, शहरों में कम थी, शहरों में थी क्योंकि गांव में हैंडपंप और ये चीज़ों के होने की वजह से लोग पानी का उतना वो नहीं होता है, टोटी वाले पानी को लोग ज़्यादा यूज नहीं करते हैं। गांव में शहर में उसकी ज़्यादा ज़रूरत है, उसको गांव शहर में अच्छे से करना था, उसके बाद धीरे धीरे गाँव में लाना था। लेकिन जहाँ लगा भी वहाँ सही से पानी नहीं आ रहा, कहीं आ ही नहीं रहा, कहीं गंदा पानी, कहीं क्लोरीन है, कहीं कोई आर्सेनिक और तमाम चीज़ें केमिकल उसमें आ रहे हैं, उसके ऊपर सही से देखना था। तो आपको मैं एक मुख्य कारण बता दें, आप बिहार के आदमी हो और आपसे ये कहा गया कि आपके आपके राज्य में हम दस लाख नौकरियां देंगे। दस लाख नौकरी कम नहीं होती, दस लाख, एक एक परिवार से एक एक नौकरी दे दी। तो आपके परिवार का जो व्यक्ति है, आपके घर में चार वोट हैं, माता पिता भाई बहन मान लो, तब भी आपका अगर कहा गया कि आपके घर के एक व्यक्ति को नौकरी मिल रही तो आप चारों लोग किसे वोट देंगे? जो आपके घर घर के व्यक्ति को, बेटे को, बहन को नौकरी देगा, आप उसे ही ना वो देंगे। तो सबसे बड़ा ये है कि तेजस्वी ने ये किया ऐलान कि पहले दिन जब कुर्सी पे बैठेगा वैसे ही मैं दस लाख नौकरी दिलवा दूंगा। हालांकि बड़ा मुश्किल चुनौती है, वो कैसे करेंगे, वो उन्होंने एक बात कही है, पर कैसे करेंगे वो अलग बात है। लेकिन जनता के मन में ये चीज़ सीधे तौर पे गई, युवाओं के, युवा अपने घर पे भी लोगों को बोलेंगे कि तेजस्वी ने नौकरी के लिए मुझे कहा, यानी कि दस लाख लोगों को कहा, उसमें मेरा भी नाम हो सकता है। इसलिए कहीं ना कहीं तेजस्वी को मौका देना चाहिए। जनता एक तरफ चाहे वो दे पाए ना दे पाए, लेकिन एक तरफ जनता प्रलोभित है कि नौकरी अगर हमारे घर में मिलेगी तो चार वोट हमारे घर का उसी को जाएगा जो हमारे घर के बच्चे बहन को नौकरी देगा। तो ये एक बड़ी चीज़ हो जाती है।